नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF news, मैं आपके साथ शबनम। एक तरफ पीएम मोदी एक्शन मोड में आ गए हैं, तमाम राज्यों पर मंथन किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ महाराष्ट्र में उथल-पुथल मच गई है। खबर आ रही है कि अब BJP जल्द ही अजीत पवार गुट को अलग कर सकती है और विधानसभा चुनाव अकेले ही लड़ सकती है, क्योंकि RSS ने अजीत पवार गुट के साथ आने पर नाराजगी जताती है। उन्होंने RSS के मुखपत्र में ये सब बातें अब खुलकर कही गई है कि BJP को आखिर महाराष्ट्र में किस वजह से नुकसान हुआ और नुकसान की वजह सीधी सीधी अजीत पवार गुट को बताया गया है। तो अभिषेक, जिस तरीके से अजीत पवार गुट वहां से अलग होकर शरद पवार से अब BJP के साथ जुड़े, अब उस तरीके से RSS ने भी बोल दिया है कि अजित पवार के जुड़ने से नुकसान हुआ, तो वाकई में ये हो सकता है?
देखिए, पहले तो ये समझ लीजिए कि जो महायुति गठबंधन इन लोगों ने बनाया था, शिंदे, अजित पवार गुट और BJP, उसके ऊपर इस बार लोकसभा चुनाव में महाविकास अघाड़ी का जो गुट था वो भारी पड़ गया, जिसमें कांग्रेस, उद्धव ठाकरे और शरद पवार शामिल थे। वो इस लोकसभा के जो नतीजे सामने आए उसमें BJP को भारी नुकसान वो देखने को मिला और इस नुकसान के पीछे का एक बड़ा फैक्टर रहा अजीत पवार गुट।
पांच, हाँ, नौ सीटें,
अजीत पवार गुट को जिस तरह तोड़कर BJP में लाया गया उसकी भी एक अलग कहानी थी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उसके, उसका जो आधार बना वो आधार बना कि चाचा को धोखा देकर BJP के साथ चले गए अजीत पवार सत्ता के लालच में, क्योंकि उन्हें सत्ता का सुख भोगना था और डिप्टी सीएम बनना था, इसलिए वो चले गए।
बिल्कुल। हम्म
इसलिए जो NCP का जो कोर वोटर था वो कन्वर्ट नहीं करवा पाए अजित पवार अपनी NCP में, वो शरद पवार के पास चला गया।
हम्म शरद पवार आप चले गए,
अब आप समझिए, पिछली बार, पिछले, पिछले साल की बात है जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट में यह मामला चल रहा था, शिंदे गुट के जो विधायक थे उनको लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट में था और कहा जाने लगा था, खबरें आने लगी थी कि शिंदे गुट के जो विधायक हैं उन्हें अयोग्य करार दिया जा सकता है। तो BJP ने क्या किया कि सरकार ना गिरे, जिससे महाराष्ट्र में अगर शिंदे गुट के जो विधायक हैं वो अयोग्य घोषित होते हैं, तो उन्होंने अजित पवार को जो है ऑफर दिया या अजित पवार ने उनसे बात की, जो भी कुछ इनके बीच डील हुई, जो है अजीत पवार आकर मिल गए BJP के साथ। वो इसलिए क्योंकि अगर शिंदे गुट के विधायकों को अयोग्य करार दिया भी जाता है तो सरकार ना गिरे, सरकार बनी रहे। हालांकि वो अयोग्य करार नहीं दिए गए। अब आप समझिए मौजूदा परिप्रेक्ष्य क्या है। मौजूदा परिप्रेक्ष्य ये है कि अजीत पवार पर सिंचाई घोटाले के आरोप हैं और एक सरकारी बैंक है उसके घोटाले के आरोप हैं, और अजीत पवार को RSS भी और BJP भी घोटालेबाज का नारा अक्सर देती आई थी, घोटालेबाज बताती आई थी।
बैंक घोटाला, हाँ। देती है।
लेकिन जैसे ही गठबंधन हुआ वैसे ही वो नारा खत्म हो गया। अब RSS और BJP अजीत पवार को नहीं बता सकते घोटालेबाज, लेकिन विपक्ष ने जो है इस मुद्दे को हथिया लिया, कब्जा लिया। और जो आपने वॉशिंग मशीन का जिक्र भी सुना होगा कि BJP की वॉशिंग मशीन में जाकर सब ठीक हो जाते हैं, हाँ तो
हम्म हम्म विपक्ष की तरफ से कहा गया कि जो भी घोटालेबाज नेता हैं वो BJP ज्वाइन करेंगे तो उनके दाग धुल जाएंगे।
धुल जाएंगे। इसी वजह से अब RSS महाराष्ट्र को लेकर खफा था और ऑल ओवर इंडिया, अगर पैन इंडिया की मैं बात करूं तो पैन इंडिया लेवल पर भी RSS BJP से खफा है, वो उसके यही फैसले हैं। जैसे महाराष्ट्र का फैसला हुआ,
यही अभिषेक, सिर्फ महाराष्ट्र ही नहीं यूपी में भी खबर आई कि यूपी में भी RSS के नेता कहीं ना कहीं BJP से नाराज थे, जिसकी वजह से BJP को नुकसान उठाना पड़ गया।
हाँ। वो छोटे छोटे फैक्टर यही हुए शबनम कि महाराष्ट्र में BJP ने बात नहीं मानी कि भाई आप, RSS ने कहा कि आप अजीत पवार को अपने साथ मत लीजिए, लेकिन BJP का जो आला कमान था, वो नड्डा साहब हों या प्रधानमंत्री मोदी हों, उन्होंने वो बात नहीं मानी।
मत लीजिए।
वैसे ही उत्तर प्रदेश में जो सांसदों की लिस्ट थी जिनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी ज्यादा थी, वो लिस्ट RSS की तरफ से भेजी गई आला कमान को, लेकिन वो नाम नहीं काटे गए। इसी तरीके से जो राजस्थान में विवाद हुआ, जो गुजरात में पुरुषोत्तम रूपाला ने जो बयान दिया, RSS ने उसका भी खंडन किया कि आप इसका जो है टिकट वापसी करवाइए या कुछ भी विवाद को सुलझाइए, लेकिन वो प्रधानमंत्री मोदी के दोस्त थे पुरुषोत्तम रूपाला, तो प्रधानमंत्री मोदी की जबान से एक भी शब्द नहीं निकला पुरुषोत्तम रूपाला के खिलाफ।
बिल्कुल। नहीं निकला।
तो ये कई सारे फैक्टर हुए जिसमें RSS खुद को ठगा हुआ महसूस करने लगा।
हम्म।
RSS को मतलब वो होता है ना, एक शबनम कहावत होती है कि बेटा बाप को जब आंख दिखाने लगे तो दिक्कतें आती हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
वही अब जहां से आपने जन्म लिया है, RSS आपकी रीढ़ की हड्डी है, आपकी नींव है, उसे ही अगर आप दरकिनार करके आप चुनाव में गए, 240 सीटों पर आप सिमट गए।
बिल्कुल, उसे आप दरकिनार करेंगे तो नुकसान ही उठाएंगे। अभिषेक, एक बात और, यहाँ RSS ने अजीत पवार गुट का पहले से ही विरोध शुरू कर दिया था।
हम्म।
तो अजीत, वो RSS का कहना था कि अगर छोटे पवार को यानी अजीत पवार को आप लाएंगे तो ये पीठ में छुरा घोंपने जैसा होगा।
बिल्कुल।
तो ये क्लियर कर दिया था कि जिसको हम घोटालेबाज कहते हैं, घोटालेबाज कहकर हम तंज कसते हैं, आप उसी को ला रहे हो तो आप घाव पे नमक छिड़कने का काम कर रहे हो। बाकायदा अब RSS के मुखपत्र में ये बातें क्लियर कर दी गई हैं। तो जो विधानसभा चुनाव है, जिस तरीके से RSS स्टैंड ले रहा है, RSS खड़ा हो गया है, तो कहीं ना कहीं अजीत पवार गुट को अलग कर कर अब विधानसभा चुनाव आगे लड़ा जाएगा, उसमें शिंदे गुट शामिल रहेगा।
हम्म। देखिए यहां नड्डा साहब का बयान याद करिए, जो चुनाव के दौरान उन्होंने कहा था कि अब हम RSS से बड़े हो चुके हैं, अब हमें RSS की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ आइडियोलॉजिकल, लेकिन अब क्या हैसियत है बिना RSS के BJP के, वो इस चुनाव में पता चल गया।
हम्म। हम्म। आइडियोलॉजिकल बता दिया था उन्होंने।
और वही बात है महाराष्ट्र में, आपको मैंने, हमने एक बार पहले भी जो है चर्चा की थी कि महाराष्ट्र का जो चुनाव है उसमें लोकसभा चुनाव से ज्यादा जरूरी विधानसभा चुनाव है।
विधानसभा चुनाव।
अगले ही साल महाराष्ट्र में विधानसभा के चुनाव होने हैं और विधानसभा के चुनाव में शबनम मैं आपको बताऊं कि अगर अजीत पवार गुट को BJP अलग करती है तो कहीं ना कहीं BJP की क्रेडिबिलिटी पर भी असर पड़ेगा, जिस तरीके से असर पड़ रहा है नीतीश कुमार की क्रेडिबिलिटी पर कि वो पलटूराम है, इसीलिए उनकी सीट जो है, जो 16 सीटें उन्होंने जीती थी वो घटकर 12 रह गई।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब आप समझिए यही फर्क पड़ेगा कि ये लोग अपने फायदे के लिए पार्टियों को तोड़ते हैं, हालांकि BJP इस चीज को नहीं मानती, लेकिन अब लोग समझने लगे हैं, अब लोग समझेंगे कि BJP अपने फायदे के लिए जो है पार्टी को तोड़ती है, साथ लेती है, और जब उनका जो है इस्तेमाल नहीं होता, जब काम निकल जाता है तो फिर यूज एंड थ्रो करके उसको फेंक देती है।
हम्म। पार्टी। बिल्कुल। हम्म। पार्टी को साथ लाती है तो उनको हटा देती है।
ये चीज BJP को नुकसान कर सकती है विधानसभा चुनाव में।
हम्म।
और अगर BJP साथ रखती है अजीत पवार गुट को, तो जो NCP का वोट है वो ट्रांसफर नहीं होगा अजीत पवार के गुट के पक्ष में, वो ट्रांसफर होगा शरद बाबू के साथ ही वो वोट जाएगा, क्योंकि वो एक संवेदना एक संवेदना का वोट है।
हम्म। यही यही रीजन है कि पार्टी पार्टी टूटने के बाद अजीत पवार गुट के पास सिर्फ एक सीट गई और शरद पवार गुट के पास आठ सीटें गई, तो कहीं ना कहीं ये समीकरण बता रहा है कि हम्म बिल्कुल।
हाँ। हम्म। हम्म। बहुत बड़ा फायदा मिला। मैं आप समझिए कि रिवाइवल मिल गया उद्धव ठाकरे को, रिवाइवल मिल गया कांग्रेस पार्टी को, रिवाइवल मिल गया NCP को, शरद पवार गुट को, जिनके पास अजीत पवार भी थे और शरद पवार भी थे 2019 में, कुल पांच सीटें जीत पाए थे।
हम्म।
वहां अब खुद जो है NCP आठ सीटें जीतकर जो है रिवाइवल मिल गया उस पार्टी को।
तो अब जिस तरीके से खबरें आ रही हैं कि RSS ने कह दिया है कि अजीत पवार गुट को BJP को साथ लाना महंगा पड़ा है, BJP अगर अजीत पवार गुट को ना लाती तो शायद महाराष्ट्र में BJP को फायदा पहुंचता, क्योंकि अजीत पवार गुट का आ, हमेशा से ही भ्रष्टाचार को लेकर विरोध करती आई है, RSS हो चाहे BJP हो, और एक भ्रष्टाचारी नेता को अपने साथ जोड़ने का ही नुकसान इस बार चुनाव में BJP को उठाना पड़ा।
हम्म। अच्छा, यहां शबनम मैं एक चीज आपको और बता दूं, अगर अजीत पवार को जोड़े रखते हैं विधानसभा चुनाव में BJP, तो उसे फिर RSS के विरोध का सामना करना पड़ेगा, और अगर RSS के विरोध का सामना करना पड़ा तो मैं आपको बता रहा हूं कि BJP अगर 100 नंबर लेकर महाराष्ट्र में पिछले विधानसभा चुनाव में आई थी तो इस बार वो 50 पर सिमट जाएगी।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल करना पड़ेगा, तो फिर नुकसान पार्टी। हम्म। हम्म।
RSS का इतना फर्क है, क्योंकि जितने भी तमाम बड़े नेता हैं वो सब संघ से जुड़े हुए नेता, नितिन गडकरी बड़े नेता हैं महाराष्ट्र से, वो संघ से जुड़े हुए नेता हैं, और यही नाराजगी का कारण है। तो फाइनली ये आंकड़ा फिलहाल की राजनीति का यही है, अगर RSS से ऊपर जाकर महाराष्ट्र में अजीत पवार के साथ रहती है BJP तो उसके लिए मुश्किलें खड़ी होंगी।
तो यानी कि आने वाले समय में खबरें ये आ रही हैं कि BJP अब अजीत पवार गुट से किनारा कर सकती है और विधानसभा चुनाव शिंदे गुट के साथ मिलकर लड़ सकती है। तो यानी कि लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से अजीत पवार गुट ने एक सीट हासिल की और उसके बाद उन्हें मंत्री पद नहीं मिला, उससे भी अजीत पवार गुट नाराज बताया जा रहा है। तो ऐसे में अब अजीत पवार पर संकट गहराता जा रहा है। तो तमाम खबरों की अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।